हाय बच्चों, आप सब कैसे हैं? मैं आशा करता हूं कि सब आप इंटरेस्टिंग मूड में होंगे और कॉपी लेकर के आप तैयार हो जाइए। आज आप सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक पढ़ेंगे, फैराडे का विद्युत अपघटनी नियम। ये जो है आपका विद्युत रसायन का सबसे मोस्ट वांटेड टॉपिक है। ये जो है कि बोर्ड के एग्जाम में यहां से आता ही आता है, कितना भी हो दो नंबर का आपका जरूर आएगा, फिक्स है, डन। हर साल आता है ये। यूपी बोर्ड, उत्तराखंड बोर्ड, बिहार बोर्ड, झारखंड बोर्ड, सभी बोर्डों में यहां से क्वेश्चन आता है। और आए भी क्यों ना, ये सबसे हॉट टॉपिक है विद्युत रसायन का। तो आपको विद्युत अपघटनी नियम पढ़ाते हैं, बिल्कुल साइलेंट होकर के समझिए विद्युत अपघटनी नियम को। ये आपका फैराडे का विद्युत अपघटनी नियम है। सबसे पहले आप फैराडे को समझिए और फैराडे को आप काट दीजिए। अब सबसे पहले आप नियम को भी काट दीजिए ऐसे। क्या बचा हमारे पास? विद्युत अपघटनी। तो विद्युत अपघटनी शब्द को जो है समझिए, अगर पक्का डन बोल रहा, अगर विद्युत अपघटनी नियम आप समझ गए तो आप समझ जाइए कि फैराडे का विद्युत अपघटनी नियम आप समझ गए। विद्युत अपघटनी, जैसे ये देखो 100 NaCl है, ये 100 NaCl है, ये किसी विलयन में है, किसी विलयन में आपका ये 100 NaCl है और 100 के 100 NaCl वियोजित हो गए, 100 Na plus plus 100 Cl negative. कहने का मतलब वियोजित, वियोजित शब्द को समझो आप। जैसे मालूम है पंडित जी हूं, शादी से जो है कि 100 लोगों की शादी करवाई, मतलब 200 लोग थे, मतलब 100 कपल, और 100 के 100 का क्या हो गया, तलाक हो गया। अब मानो कि 100 का तलाक हो गया तो वियोजित कितने हुए? सारे के सारे वियोजित। वियोजित का मतलब अलग होना, ब्रेकअप। जैसे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड रहते उनमें भी क्या होता है, ब्रेकअप होता है। उसी तरह से क्या होता है कि जो हमारे पास ये सब्सटेंस मतलब पदार्थ होते हैं, वे भी विलयन में ब्रेकअप करते हैं, मतलब आयनित होते हैं या वियोजित होते हैं। तो आप समझ ही गए होंगे वियोजन मतलब वे पदार्थ जो विलयन में वियोजित होते हैं, ऐसे पदार्थ को हम वैद्युत अपघट्य, ये देखिए ऐसे पदार्थ को वैद्युत अपघट्य मतलब हमारा NaCl क्या है? वैद्युत अपघट्य। ये क्या होता है? विलयन में वियोजित होता है। जिस तरह से गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड एक साल दो साल के बाद अलग हो जाते हैं, उसी प्रकार से NaCl जब पानी में मिलाते तो ये भी वियोजित हो जाता है। और हां, अब एक होता प्रबल विद्युत अपघट्य और एक होता है आपका दुर्बल विद्युत अपघट्य। प्रबल क्या होता है? जब NaCl पूर्णतः वियोजित हो जाएगा, मतलब पंडित जी ने 100 शादी कराई, 100 के 100 तलाक दे दिए, तलाक दे दिए, तो ये क्या हो गया आपका प्रबल विद्युत अपघट्य। और पंडित जी ने जो है क्या कर दिया, 100 की शादी कराए, उसमें से सिर्फ 30 वियोजित हुए, मतलब 70 बाकी हैं। ये क्या हो गया आपके दुर्बल विद्युत अपघट्य। मतलब आप समझ गए होंगे कि प्रबल विद्युत अपघट्य किसे कहते हैं और दुर्बल विद्युत अपघट्य किसे कहते हैं। अब हम उसके बाद आते हैं कि विद्युत अपघटनी, मतलब जब अपघट्य, अपघट्य, अपघट्य जैसे कौन, NaCl या H2SO4, कुछ भी KNO3, HCl, कोई भी जब वियोजित होता है, मतलब अलग होता है, तो हम उसे क्या कहते हैं, विद्युत अपघटनी। अब हम आते हैं जो है कि फैराडे के ऊपर। तो मैं आपको बता दूं, हाँ हाँ सच में आपको बता रहा हूं कि फैराडे ने दो नियम दिए। माइंड, फैराडे ने कितने नियम दिए? दो नियम दिए। तो उनका नाम क्या होगा? फैराडे का प्रथम नियम और फैराडे का द्वितीय नियम। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि फैराडे का जो है कि प्रथम नियम। तो हम डिस्कशन करते हैं फैराडे का प्रथम नियम। फैराडे का प्रथम नियम। अब फैराडे का प्रथम नियम क्या है आपको मैंने बताया हुआ है, सारे आपने मेरे वीडियोस देखे हुए हैं, तो उसमें मैंने आपको रटाया नहीं है, समझाया है। साइंस क्या है? समझाना। साइंस का मतलब ही होता है सीखना, रटना नहीं है किसी चीज को। तो फैराडे का प्रथम नियम, सबसे पहले मैंने आपका एक जो है बीकर ले लिया। अब आप सोचिए कि आपने माइंड में कि एक बीकर लिया हुआ, बीकर में आपने कोई भी विलयन लिया हुआ है, कोई भी विलयन, आ, मैंने अपने माइंड में जो विलयन लिया है मैं बता रहा हूं उसको, मैंने जो अपने माइंड में विलयन लिया हुआ है वो लिया है Z N S O four, Z N S O four. इसकी सांद्रता कितनी है? वन एम, मतलब मोलरता वन एम इसकी सांद्रता है। अब मैं इसमें क्या डालूंगा? एक इलेक्ट्रोड डालूंगा। क्लियर करते चलना, डाउट नहीं होना चाहिए मेरे पढ़ाने पर। अब मैं यहां पर एक इलेक्ट्रोड बनाता हूं, ये देखो, ये देखो, ये एक इलेक्ट्रोड हो गया, इलेक्ट्रोड। अब यहां पे देखो कि यहां पर ये इलेक्ट्रोड हो गया। इलेक्ट्रोड किसका है? ये जेडन का इलेक्ट्रोड आपका ये किसका है? जेडन मतलब जिंक का। मैं जिंक को जान बोलता हूं, आप भी समझो कि जेडन क्या है, एक रॉड है, रॉड है ये, मतलब ये इलेक्ट्रोड है। अब क्या होता है, जब आप ZnSO4 को तोड़ो, तलाक दिलाओ भाई साहब ZnSO4 को, ZnSO4, तो जब आप इसको वियोजित करेंगे तो क्या आएगा? Zn two plus plus S O four two negative. तो जब आप इसे टर्म्स में जानेंगे कि ये देखिए, तो जब अब देखो ये ZnSO4 क्या है, ZnSO4, ये आपका कहलाता है विद्युत अपघट्य, विद्युत अपघट्य। और ये विलयन क्या है? विद्युत अपघटनी विलयन, अपघटनी विलयन। अब परिभाषा कैसे बनाओगे, रटना नहीं आपको ये। जब किसी विद्युत अपघटनीय विलयन में, ये क्या है, ये जो बना हुआ है ये क्या है, विद्युत अपघटनीय विलयन। तो आप क्या बोलोगे, यहां मैं लिख दे रहा हूं, जब किसी विद्युत विद्युत अपघटनी अपघटनी विलयन में, या जब को हटाओ, किसी विद्युत अपघटनी विलयन में, क्या विद्युत अपघट्य, विद्युत अपघट्य क्या है, ZnSO4, कहां पर इकट्ठा होगा? अब देखो ये जो विद्युत अपघट्य है ये इकट्ठा होगा, या तो इकट्ठा होगा या तो यहां से क्या होगा, वियोजित होगा। तो किसी विद्युत अपघटनी विलयन में इलेक्ट्रोड पर, इलेक्ट्रोड पर, ये देखो ये क्या है आपका इलेक्ट्रोड है ना, इलेक्ट्रोड पर एकत्रित, एकत्रित, एकत्रित क्या, अपघट्य। किसी विद्युत अपघटनी विलयन में इलेक्ट्रोड पर एकत्रित अपघट्य अर्थात एकत्रित अपघट्य का द्रव्यमान, द्रव्यमान मतलब W, बहने वाली धारा, बहने वाली धारा अथवा बहने वाली धारा अथवा आवेश, आवेश के अनुक्रमानुपाती होता है। कहने का मतलब क्या है, जो आपका ये विद्युत अपघट्य है मतलब ZnO4, ये क्या हो रहा है, इलेक्ट्रोड पर क्या हो रहा है, एकत्रित हो रहा है अथवा क्या हो रहा है, वहां से वियोजित हो रहा है, ठीक है। तो उसका जो द्रव्यमान है, जितना वियोजित हो रहा है उसका जो द्रव्यमान है वो क्या, आवेश, आवेश का मतलब क्या, Q के क्या हो रहा है, अनुक्रमानुपाती होता है। यही आपका विद्युत अपघटनी नियम का प्रथम नियम है, मतलब फैराडे का ये प्रथम नियम है। मतलब क्लियर भाषा में अब समझो, अभी तो आप साइंस को समझ रहे थे, क्लियर भाषा कि किसी इलेक्ट्रोड पर एकत्रित होने वाले अथवा मुक्त होने वाले विद्युत अपघट्य का क्या द्रव्यमान बहने वाली धारा अथवा क्या आवेश, बहने वाली धारा अथवा क्या आवेश के अनुक्रमानुपाती होता है। इसका मतलब क्या हुआ हमारे पास, W is equal to the Z Q। अब देखो आपको पता है कि चूंकि Q is equal to किसके होता है, I T, तो Q is equal to the I T, I क्या है यहां पर बेटा, धारा, T क्या है, समय। तो W is equal to Z I T।
जहां, जहां Z क्या है, जहां पे Z विद्युत रासायनिक, विद्युत रासायनिक नियतांक है, विद्युत रासायनिक, विद्युत तुल्यांकी आप बोल सकते हो, विद्युत तुल्यांकी नियतांक है। आप समझ गए होंगे कि फैराडे का प्रथम नियम क्या है। फैराडे का प्रथम नियम सबसे पहले बिल्कुल कंसंट्रेशन, कंसंट्रेट होकर के एक इलेक्ट्रोड है आपका, ये क्या है, बीकर है। बीकर में क्या है, विद्युत अपघटनी विलयन। उसमें आपने क्या किया, इलेक्ट्रोड को डाला। जब आपने इलेक्ट्रोड को डाला तो अब वो इलेक्ट्रोड में क्या होगा कि जो विद्युत अपघट्य हैं इस इलेक्ट्रोड पर एकत्रित होंगे। मतलब ये देखो, जो एकत्रित हो रहा है ये एकत्रित होंगे अथवा क्या होगा, इससे क्या होंगे, मुक्त होंगे। तो किसी इलेक्ट्रोड पर, किसी इलेक्ट्रोड पर विद्युत अपघट्य, विद्युत अपघट्य के एकत्रित होने, देखो एकत्रित हो रहा है अथवा क्या मुक्त होने, अथवा क्या मुक्त होने वाले द्रव्यमान, मुक्त होने वाले पदार्थ का क्या बेटा द्रव्यमान, क्या बेटा बोलो, प्रवाहित आवेश किसके, क्यू के अनुक्रमानुपाती होता है। इसे हम क्या बोलते हैं आपका, फैराडे का विद्युत अपघटनीय प्रथम नियम। तो आपने समझ लिया, आपने क्या समझा, वन मार्क्स में समझिए आप इसे। ये क्या है आपका, इलेक्ट्रोड है। इलेक्ट्रोड पर कौन इकट्ठा हो रहा है, वैद्युत अपघट्य। इलेक्ट्रोड पर कौन इकट्ठा हो रहा है, वैद्युत अपघट्य। इसका द्रव्य, विद्युत अपघट्य का, विद्युत अपघट्य का द्रव्यमान क्या है, डब्ल्यू। इसका मतलब इलेक्ट्रोड पर एकत्रित होने वाले अथवा कौन, मुक्त होने वाले, इलेक्ट्रोड पर एकत्रित होने वाले अथवा क्या, मुक्त होने वाले विद्युत अपघट्य का क्या द्रव्यमान बहने वाला, बहने वाली आवेश या प्रवाहित आवेश Q के अनुक्रमानुपाती होता है। W is equal to किसके, Z Q। अब चूंकि Q is equal to किसके होता है बेटा बोलो, I T। Q is equal to I T, तो अब Q की जगह पे क्या रखेंगे, I T। तो W is equal to क्या हो गया, Z I T। जहां Z क्या है? जहां Z तुल्यांकी नियतांक है। अब आप विद्युत रासायनिक तुल्यांकी नियतांक है चाहे तुल्यांकी नियतांक है। अब हम क्या पढ़ने वाले हैं? सेकंड टॉपिक हमारे पास आने वाला है फैराडे का द्वितीय नियम। फैराडे का आप द्वितीय नियम पढ़ेंगे, उसके पहले जान जाए, इसे बिल्कुल हटा दे ब्रेन से कि प्रथम नियम क्या है। हटाओगे तो कैसे? सोच के। कैसे? एक इलेक्ट्रोड है, ठीक है, एक इलेक्ट्रोड है, इलेक्ट्रोड पर क्या हो रहा है? विद्युत अपघट्य क्या हो रहा है? एकत्रित हो रहा है या तो मुक्त हो रहा है, या तो एकत्रित हो रहा है या तो क्या हो रहा है? मुक्त हो रहा है। तो या तो ये क्या हो, एकत्रित हो या तो मुक्त हो। मुक्त होगा तो उसको क्या बोलते हैं? ऑक्सीकरण। अगर ये एकत्रित हो रहा है तो उसको क्या बोलेंगे? अपचयन। कहने का तात्पर्य क्या हुआ? इलेक्ट्रोड पर मुक्त अथवा एकत्रित विद्युत अपघट्य का द्रव्यमान कौन? W, किसके? आवेश के, प्रवाहित आवेश Q के अनुक्रमानुपाती होता है। W is equal to the Q, W is equal to किसके? ZQ, W is equal to किसके? ZIT। अब हम फैराडे का द्वितीय नियम पढ़ेंगे। फैराडे के द्वितीय नियम को पढ़ने के लिए बिल्कुल रिलैक्स हो जाइए आप। अब इसमें कुछ नहीं है, फैराडे के प्रथम नियम को ही द्वितीय नियम आगे बढ़ाता है, आगे। तो अब इसमें क्या है? एक ही विद्युत अपघट्य है, एक ही विद्युत अपघटनीय विलयन है। अब मैं बहुत सारे ले लेता हूं, ये देखो, एक मैंने ले लिया यहां पर, एक दूसरा ले लिया, ये तीसरा ले लिया। इनको मैंने किस में जोड़ दिया? श्रेणी क्रम में। अब जब मैं इसे श्रेणी क्रम में जोड़ूंगा, ये देखिए एक इलेक्ट्रोड ये हो गया आपका, ये ये दूसरा इलेक्ट्रोड हो गया और ये आपका तीसरा इलेक्ट्रोड। इनको मैंने श्रेणी क्रम में जोड़ दिया। ये देखो, ये ZnSO4 है, ये CuSO4 है, आपका ये क्या है? AgSO4 है। पहली बात, अगर मैंने इनको श्रेणी क्रम में जोड़ा है तो श्रेणी क्रम में जोड़ने पर विद्युत धारा का मान समान बहता है। फिजिक्स में जानते हैं, अगर आपने किसी चीज को श्रेणी क्रम में जोड़ा है तो विद्युत धारा समान होगी।
और प्रतिरोध क्या होगा? भिन्न भिन्न होता है। ठीक है, तो अब ये श्रेणी क्रम में जुड़े हैं, तो मैं इसी लाइन बना देता हूं इसी समय। विद्युत क्या भिन्न भिन्न या विद्युत अपघटनी, अपघटनी सेलो, सेल है, सेलो को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर, ये देखो धारा क्या होगी? समान बहेगी। बहने वाली धारा, बहने वाली धारा समान होती है। पहली लाइन मैंने क्लियर कर दिया। विद्युत अपघटनी सेलों को या विद्युत अपघट्य इलेक्ट्रोड को किसमें जोड़ने पर? श्रेणी क्रम में जोड़ने पर धारा क्या होती है? समान होती है। बहने वाली धारा समान होती है। तो इलेक्ट्रोड पर, इलेक्ट्रोड पर, इलेक्ट्रोड पर क्या हो रहा है? विद्युत अपघट्य क्या हो रहा है? इकट्ठा हो रहा है या तो क्या हो रहा है? मुक्त हो रहा है। इलेक्ट्रोड पर एकत्रित, इलेक्ट्रोड पर एकत्रित अथवा मुक्त विद्युत अपघट्य का द्रव्यमान मान W है। एकत्रित अथवा मुक्त विद्युत अपघट्य का द्रव्यमान तुल्यांकी भार, तुल्यांकी भार किसे? ई के समानुपाती होता है, समानुपाती होता है। ये तो मैंने आपको लिख दिया आपके नोट्स के लिए कि जिससे कि आप फैराडे का द्वितीय नियम लिख सके। तो मैंने क्या बोला, इसमें यह बोल रहा है फैराडे का द्वितीय नियम कि जो ये इलेक्ट्रोड पर विद्युत अपघट्य इकट्ठा हो रहे हैं, इकट्ठा हो रहे हैं या तो क्या हो रहे हैं, मुक्त हो रहे हैं, उसका जो द्रव्यमान, इसका द्रव्यमान क्या है W1, इसका द्रव्यमान क्या है W2। तो इसका, इसका जो है कि तुल्यांकी भार क्या है E1, इसका तुल्यांकी भार क्या है E2। ये एक दूसरे के क्या होते हैं, समानुपाती। क्लियर हुआ फंडा? मतलब इलेक्ट्रोड पर मुक्त अथवा एकत्रित होने वाले इलेक्ट्रोड पर मुक्त अथवा एकत्रित होने वाले विद्युत अपघट्य का द्रव्यमान, द्रव्यमान पहले वाले का क्या है W1, दूसरा क्या है W2, इसका W2, ये किसके बराबर होता है? तुल्यांकी भार। तुल्यांकी भार क्या है हमारा बोलो? E1 अपॉन क्या हमारा बोलो? E2। यही आपका फैराडे का जो है कि द्वितीय नियम है। कहने का मतलब इलेक्ट्रोड पर एकत्रित होने वाले, इलेक्ट्रोड पर एकत्रित होने वाले विद्युत अपघट्य का द्रव्यमान किसके? तुल्यांकी भार E1 तथा E2 के क्या होता है? समानुपाती होता है या अनुक्रमानुपाती होता है। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। अब आप सभी को पता है फैराडे के प्रथम नियम के अनुसार कि W is equal to किसके होता है? Z I T। चूंकि W is equal to the Z I T, आपने W is equal to Z I T, तो अब यहां पर क्या हो जाएगा? क्लियर करते हैं। W1 upon W2 is equal to W is equal to क्या? Z I T, Z one I T upon Z two I T। Faraday का प्रथम नियम है। अब Z one Z two I I T I T cut जाएगा। आपने आई समान क्यों लिया है? क्योंकि ये किसमें जुड़ा हुआ है? श्रेणी क्रम में। श्रेणी क्रम में धारा क्या होती है? समान होती है। I T I T cut गया, इज इक्वल टू ये किसके है? E one upon E two. तो अब हमारे पास क्या हो गया? W one upon W two is equal to the Z one upon Z two is equal to E one upon E two. ये आप लिख सकते हैं। ये भी आपका विद्युत अपघटनी नियम का, फैराडे का विद्युत अपघटनी द्वितीय नियम है। अब और आगे अगर बढ़ेंगे आप तो तुल्यांकी भार, भार ई जो होता है, तुल्यांकी भार जेड के अनुक्रमानुपाती होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। ठीक है, कहने का मतलब क्या हो गया कि Z is proportional to the E, तो Z is equal to किसको होगा? F E। F is equal to किसके होगा? Z upon E। जहां F क्या है, मिटाना पड़ेगा इसको, यहां दिख रहा, आ, जहां जेड सॉरी जहां एफ फैराडे नियतांक है, जहां एफ क्या है हमारा यहां पर फैराडे नियतांक है। अब पेपर में आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि एक फैराडे किसके बराबर होता है, तो आप जान जाइए कि, कि एक faraday is equal to the 96500 coulomb. C क्या है यहां पर? कुलाम। तो हमारा अगला वीडियो होगा आपका जो है गैल्वेनिक सेल पर।